नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। हम आ चुके हैं एक, एक और वीडियो के लेकर आपके साथ और बहुत बड़ी अपडेट को लेकर। दोस्तों, जो स्टूडेंट MBBS करना चाहते हैं, जो कर रहे हैं, NEET की तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। क्योंकि कुछ स्टूडेंट ऐसे होते थे जिनकी इंग्लिश थोड़ी कमज़ोर होती थी और इस चक्कर से वो MBBS नहीं कर पाते थे। तो अब ऐसा नहीं होगा, क्योंकि केंद्र सरकार ने ab hindi mein bhi MBBS की बुकों का विमोचन कर दिया गया है। चलिए हम जान लेते हैं इसका पूरा मामला। हिंदी में भी संभव हुई medical ki padhaai. ये सबसे पहले मध्य प्रदेश में लागू किया गया है। MP बना पहला राज, राज्य। केंद्रीय मंत्री शाह ने किया हिंदी में तीन विषयों की किताबों का विमोचन। चलिए हम इसे विस्तार में समझते हैं। हिंदी माध्यम में MBBS की पढ़ाई करने वाला मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य बन गया है। काउंसलिंग के बाद पंद्रह नवंबर से MBBS के नए बैच के, के विद्यार्थियों को हिंदी की किताबों से पढ़ाया जाएगा। जो दो हज़ार बाईस का नया बैच लगेगा पंद्रह नवंबर से, उसमें विद्यार्थियों को हिंदी की, हिंदी की किताबों से पढ़ाया जाएगा। तीन हिंदी की किताबों का विमोचन कर दिया है अमित शाह ने MBBS फर्स्ट ईयर की। चलिए और विस्तार से जानते हैं इसे। इस कदम से उन हजारों विद्यार्थियों को राहत मिली है जो अंग्रेजी के भय से इस पाठ्यक्रम से दूर भाग भागते थे अथवा दाखिले के बाद मुश्किल आने पर पाठ्यक्रम भी छोड़ दिया करते थे। अब उन स्टूडेंट को फ़ायदा होगा जो हिंदी के वैस इंग्लिश भय के डर से जो पढ़ाई छोड़ दिया करते थे, अब उनके लिए थोड़ी राहत की खबर है, क्योंकि हिंदी में इसका तीन किताबों का विमोचन कर दिया है। भाषाई भाषाई हीनता से आत्मघाती कदम उठाते उठाने के मामले भी सामने आते थे। कुछ छात्र होते थे जो इंग्लिश के भय से आत्महत्या भी कर लिया करते थे, उनके लिए भी राहत की खबर है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने रविवार को भोपाल में MBBS के तीन विषयों की हिंदी में किताबों का विमोचन करते हुए कहा है कहा कि आज का दिन आज़ादी के अमृत महोत्सव के वर्ष में भारत के चिकित्सा के क्षेत्र में बेहतर अहम है, जिसके सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा। यह देश की शिक्षा के क्षेत्र के पुनर्जागरण और पुनर्निर्माण का दिन है। मध्य प्रदेश के सतानवे डॉक्टर की टीम ने चार महीने दिन रात मेहनत कर अंग्रेजी किताबों का हिंदी में अनुवाद किया। मध्य प्रदेश के सतानवे डॉक्टरों की एक टीम बिठाई गई थी, जिसमें चार महीने तक दिन रात मेहनत करके इनका हिंदी में अनुवाद किया।
डॉक्टरों के साथ कंप्यूटर ऑपरेटर की भी टीम बनाई गई। इस टीम ने 24 घंटे सातों दिन लगकर MBBS की प्रथम वर्ष की पाँच किताबों का हिंदी में अनुवाद किया। दोस्तों, ये सतानवे डॉक्टरों की टीम ने 24 घंटे सातों दिन और इनके साथ कंप्यूटर ऑपरेटर, उन्होंने चार महीने में पाँच किताबों का हिंदी में अनुवाद किया था, जिनमें से तीन किताबों को लॉन्च कर दिया गया है, लेकिन दो किताबों को भी लॉन्च नहीं किया गया है। इस प्रक्रिया में तकनीकी पहलुओं और छात्रों के भविष्य की चुनौती का भी ख्याल रखा गया है। इन किताबों को ऐसे तैयार किया गया है जिसमें शब्द के मायने हिंदी में ऐसे बदल जाएं कि समझाना मुश्किल लगे। दोस्तों, आप देख चुके हैं ये केंद्र सरकार का कैसा कदम है, जिससे आपका क्या मानना है इस न्यूज़ को लेकर, आप हमें कमेंट करके भी बता सकते हैं। या उन छात्रों को राहत राहत मिली है जो इंग्लिश के भय से आत्महत्या कर लिया करते थे या पढ़ाई जो छोड़ दिया करते थे बीच में ही MBBS की। तो ये कैसा फैसला रहा आपके नज़रिए से, आप बता सकते हैं कमेंट में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही अमेजिंग वीडियो पाने के लिए हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप और बेल आइकन को दबा लें ताकि आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.